बिसमिल्लाइर रह्मारी रहीम, असलाम अलेकुम, वेलकम तु दे कुट रिवीव सीरिस ऑजनले नॉलिश फेक्ट्स, आज का जो हमारा फेक्ट है, जिससे हम इन शॉर्ट डिसकर्स करेंगे, वो है, हाव दूट पिंपल्स यानि हमारी स्किन पे पिंपल्स किस तरहां से आ जाते हैं, आज का टॉपिक तो लड़कियों के लिए बढ़ा इंट्रेसिंग टॉपिक होगा, कि पिंपल्स किन पे किस तरहां से आ जाते हैं, let's have a start, in our skin, हमारी स्किन के अंदर, क्या है, hair follicles प्रेजंट है, hair follicles, यानि जहां से hairs हमारी पास arise होते हैं, जहां से hairs हमारी पास करते हैं, sweat को extrude out करते हैं, through the pores, इसी तरह से sebaceous glands प्रेजंट हैं, जो कि sebum प्रोड्यूस करते हैं, इस sebum को function क्या है, यह सीवम स्किन के अंदर, क्यों प्रोड्यूस करते हैं, इस sebum को function इतना है, कि यह हमारी स्किन का जो surface है, उसको moist रखते हैं, और जो hair है, hair की जो tip है, skin क के ओपर, उसको क्या करते हैं, यह moist रखते हैं, अब sometimes ऐसा होता है, कि हमारी स्किन के ओपर dead cells present होते हैं, because of the presence of these dead cells, यह क्या करते हैं, वो pore जिसके through sebum बाहर आ रहा होता है, उस pore को block कर देते हैं, यह dead cells, अब blockage में क्या होगा, कि जो sebum produce होगा, वो बाहर नहीं आ सकेगा, क् यह sebum जो है, इसको आप कहलें, कि यह best place है for bacteria, अब यहाँ पर bacteria easily रह सकते हैं, आप जब bacteria वहाँ पर रहेंगे, तो यहाँ पर क्या होगा, कि white bread cells जो body के है, body का immune system है, वो white bread cells को, और RBCs को वहाँ बेज़ेगा, क्योंकि क्या है, एक defect, एक immune system है, एक antigen detect कर रही है हमारी body, जि हमारे पास red bread cells और white bread cells वहाँ पर आएंगे, तो red bread cells सबसे पहले क्या करेंगे, वो जो sebum जहाँ पर blockage हुई भी है, उस area को RBCs कवर कर लेंगे, यह जो आपको आपके pimple की side पर, जो reddish area नज़र आता है, these are RBCs covering the sebum area, ठीक है, RBCs होते हैं, जिन्होंने आपके pimple की side को cover किया start करेंगे, जब bacteria की eating होगी, as a result of bacteria eating, वहाँ पे sebum के अंदर inflammation काउज होगी, उस skin area के अंदर, as a result of that inflammation, वो जो pore है, वो जो area है, वो थोड़ा सा क्या हो जाएका, bump off हो जाएका, थोड़ा सा swell होके बाहर की तरफ आएगा, यह जो आपको white portion नज़र आ रहा होता है, आपके pimple का जो skin के बाहर निकल के आता है, this is what, because of inflammation of white blood cells, white blood cells, जब bacteria को engulf करेंगे, वो inflammation cause होती है, उसके result में वो थोड़ा सा bump बन जाता है, बाहर आ जाता है, और जो side पे reddish portion होता है, that is because of RBCs, जो वहाँ पे उस area को, उस blood में, उस जगह पे क्या कह रहे होते है, blood provide कह रहे होते है, this was the today is fact why we get pimples, hope so you enjoyed it, thank you so much.